नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं EK News24। Pawan Singh और Jyoti Singh इस वक्त एक साथ दिल्ली में रह रहे हैं, जहां से कुछ तस्वीर और वीडियो भी निकलकर सोशल मीडिया पर आती है, जिसके बाद पता चलता है कि दोनों एक साथ दिल्ली में एक होटल में रह रहे हैं और दोनों बहुत खुश नजर आ रहे हैं। लेकिन Jyoti Singh एक वीडियो अपने सोशल मीडिया पर डालती है, जिसके बाद पता चलता है कि Jyoti Singh अब अपना घर बसाना तो ली, लेकिन अब उन्हें घर में किलकारी भी चाहिए। जी हाँ, वही किलकारी, यानी कि Jyoti Singh अब मां बनना चाहती है। Jyoti Singh जल्द ही नन्ही मुन्नी को घर में लाना चाहती है। इसका इशारा Jyoti Singh ने एक वीडियो के जरिए दिया है, जो वीडियो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन चर्चा करेंगे कि वही Jyoti Singh जो अभी तक Pawan Singh पर कई गंभीर आरोप लगा रही थी, आज वो मां बनना चाहती है। आ, नंदन जी, कैसे देख रहे हैं इस वीडियो को?
देखिए, आपने कहा कि वही Jyoti Singh जो गंभीर आरोप लगा रही थी, तो इस पर हम थोड़ा सा खेद व्यक्त करेंगे कि बहुत सारे लोग, ठीक है, इनफैक्ट एक समय था जब हम भी Jyoti Singh को उल्टा सीधा बोले हैं, आप वीडियो में देख लीजिए, क्योंकि उस समय हम हमारे नज़रिए से Jyoti Singh गलत थी।
बिल्कुल बिल्कुल
क्योंकि गलत इस वजह से थी कि अगर कोई तीसरा इंसान आके आपका कान भर रहा है तो आपको अपने आप पे और अपने लाइफ पार्टनर पे इतना भरोसा होना चाहिए कि वो इंसान गलत हो सकता है, हो सकता है, लेकिन वो नहीं गलत हो सकता है। तो वही कुछ एक चीज़ें थी जो हमें उन्हें पसंद नहीं आ रही थी। लेकिन जब दोनों एक हुए तो हम तो सपोर्ट करेंगे ही करेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आ, सही थे दोनों, इसीलिए एक हुए।
बिल्कुल।
क्योंकि लाइफ की हैप्पी एंडिंग तभी होती है ना जब सही हो दोनों इंसान, दोनों सही थे। अब अगर अभी की बात आ रही है तो इस पर भी अगर हम लेकर चले तो हाँ, इसमें क्या दिक्कत है। Jyoti Singh ने जिस वो जैसा वो वीडियो है उसमें उन्होंने अपनी मेड से बात करते करते बहुत खुश होकर कहा है कि हाँ, जो भी बच्चे वाले बात उन्होंने कही है कि
आ, पहले वो Jyoti Singh आ, जो मेट है उसको कहती है कि हम तोरा के कहली रह साथ में चले लागी, तू काहे ना चल ले।
हम्म।
हाँ, तो फिर आ, जो मेट है वो कहती है कि आऊंगी ना, तो कब आए आएगी, जब आ, बउआ हो जाएगा तब आएगी क्या? तो फिर उधर से कहती है हाँ उसी समय आऊंगी।
सोचिए सोचिए, जो लोग अभी भी कह रहे हैं, जो लोग अभी भी कह रहे हैं कि क्या Pawan Singh ने बस चुनाव जीतने के लिए Jyoti Singh को अपनाया है, उन्हें यह समझना चाहिए कि अब Jyoti Singh कितनी खुश हैं। उन्हें समझना चाहिए कि हाँ, अगर बच्चों वाली बात उन्होंने कही तो क्या गलत कहा, दोनों पति पत्नी है, भगवान करे कि बहुत जल्द उनके घर में एक छोटा Pawan Singh देखने को मिले।
बहुत जल्द आ, छोटा Pawan Singh देखने को मिले।
बहुत सारी बातें भी आ रही हैं। और जो लोग ये निशाना साधते हैं कि बस लोकसभा चुनाव के लिए Pawan Singh ने अपनी महिला विरोधी छवि को सही करने के लिए Jyoti को अपनाया है, तो गलत है। क्योंकि अब तो हमारे सवाल भी थे ना, हमारे खुद के सवाल थे कि एक ही तस्वीर क्यों, तो उस पर भी उस पर भी पर्दा हटा।
बिल्कुल बिल्कुल। और, और इस पर हम दीपक सिंह से भी पूछे थे कि अभी तक सिर्फ एक ही तस्वीर निकलकर सामने आया है, कोई और वीडियो नहीं आ, आ रहा है, तो उन्होंने भी कहा था कि इंतजार कीजिए, सब आ जाएगा।
हम्म सब आएगा और धीरे धीरे करके आ भी रहा है, धीरे धीरे करके आ रहा है, लेकिन आ रहा है। जरूरी नहीं है कि एक ही बार में सब दे दे, धीरे धीरे करके आ रहा है और पता चल रहा है कि हाँ, Pawan Jyoti एक साथ बहुत ज्यादा खुश हैं।
बिल्कुल खुश है,
क्योंकि Pawan Singh का देखिए, Pawan Singh ऐसे व्यक्ति नहीं है ना जो बार बार आकर बोले कि हम Jyoti के साथ हैं, हम Jyoti के साथ हैं। Pawan singh बहुत खुले दिल के हैं, उन्हें अपना काम ज़्यादा पसंद रहता है, वो काम कर रहे हैं और अंदर ही अंदर वो अपने घर को भी देख रहे हैं जो उनका अभी का घर है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
वही Jyoti singh जो कि सेलिब्रिटी नहीं है, लेकिन वो एज अ हाउस वाइफ भी वीडियो अपलोड कर रही है और लोगों को अपडेट कर रही है अपने फैंस को और Pawan singh जी के फैंस को कि हाँ हम और Pawan singh बहुत सही से हैं और बच्चों की बात उन्होंने कही तो कुछ सही होगा सब उनके बीच में, तभी तो उन्होंने बच्चों की बात आगे बढ़ाई।
बिल्कुल। बिल्कुल, तब तो उतना सोचे हुए हैं कि अब हमें अपना बच्चा भी लाइफ में आगे लाना है और किस तरीके से चलना है सब कुछ।
हाँ। सबसे सबसे बड़ी बात देखिए, यहाँ पर लोग कहेंगे ना कि हो सकता है Jyoti ने लाइमलाइट पाने के लिए अपनी मेड के साथ वीडियो डाला, तो आप समझिए ना वहाँ पर Jyoti अपने दोस्तों के साथ ही बात करते हुए वीडियो डाल सकती थी, लेकिन वहाँ पर जिस तरीके से उन्होंने मेड के साथ वीडियो डाला है वो बहुत सही चीज़ है।
बिल्कुल। और Jyoti singh लास्ट में क्या कहती है आपने सुना होगा, Jyoti singh को जब उनकी मेट है वो कहती है कि दीदी जब Pawan singh आएंगे तो उनके साथ एक फ़ोटो मेरा खिंचवा दीजिएगा।
हम्म।
तो Jyoti singh कहती है तो ये बात मेरे को पहले क्यों नहीं कही थी, अभी तो आए थे, अभी खिंचवा देती। इसका मतलब Pawan singh उनसे मिलने के लिए गए हुए थे, जहाँ पर जो मेट थी वो नहीं पहुँच पाई, फोटो नहीं खिंचा पाया।
हम्म।
तो Pawan singh jyoti singh कहती है कि अभी तो आए ही थे, अभी कहती तो मैं खिंचवा देती फोटो।
वही बात है ना कि दोनों के बीच सब कुछ सही है और जिस तरीके की दोनों की बातें हो रही है उससे पता चल रहा है कि जब ये अ, ये औरत अपने मेड के साथ इस तरीके से है तो बाकी लोगों के साथ कितने अच्छे से होंगी।
बिल्कुल।
और दूसरी बात है कि Pawan singh और Jyoti singh अभी एक साथ रह रहे हैं और उन पर सवालें उठाना बहुत बहुत गलत है अभी कि हाँ वो मतलब अभी उनके रिश्ते ठीक है, चलो हम सबको, हम खुद को भी इंक्लूड कर रहे हैं कि हमने व्यूज़ कमाया, सबकी हर किसी ने व्यूज़ कमाया, लेकिन हर किसी ने, लेकिन अब उन्हें चैन की ज़िंदगी इंसान जीने दे, क्योंकि Pawan Jyoti एक हो चुके हैं।
बिल्कुल, सब सब कोई ने कमाया।
अब भले लोगों को अगर बात करनी हो तो लोग Pawan singh की जो अभी पॉलिटिक्स की लाइफ चल रही उस, हाँ हाँ वो उस राजनीतिक करियर जिसमें उन्होंने कदम रखा है उस पर बात करें, वो भी पॉजिटिव बात करें।
करियर करियर जो शुरुआत हो रहा है। बिल्कुल।
अब Jyoti singh Pawan singh के साथ बहुत खुश है, वो उनके स्टे, स्टे, स्टेटस से स्टोरी से लगी रहा लगातार, आपके पास तो नंबर भी आप देखते भी होंगे।
सब कुछ पता चल रहा है। बिल्कुल। अ, जिस तरीके से नए-नए गाने अ, वो गा के रील बना रही है और रील जो अपलोड कर रही है Facebook पर, वो सब लोग देख रहे हैं, तो सबको ये पता है कि Jyoti इस वक्त कितनी खुश है।
हम्म।
Jyoti लगातार 3 साल से अलग रह रही थी, आंखों में Jyoti का हमेशा आंसू देखने को मिलता था।
हम्म।
Jyoti के चेहरे से जो खुशी गायब हो गई थी, वो खुशी आ गई।
हम एक चीज़ बोलेंगे कि हम खुद अपने आप को बोलेंगे कि हम खुद इस बात के लिए सॉरी करते हैं, अपोलोजाइज करते हैं, सॉरी बोलते हैं कि हम एक समय पर उनको गलत बोले थे। कारण क्या था आपको बताते हैं कि अ, उनके अंदर क्या दर्द था हम वो नहीं देख पाए थे।
बिल्कुल।
हमारे अंदर ये चीज़ था ना कि कोई औरत कैसे अपने पति पे ना विश्वास कर कर किसी तीसरे पर्सन पर विश्वास करती है, हम ये मानते थे। इसलिए हम अभी माफ़ी लोगों से चाहेंगे कि हमने एक समय पर उन्हें गलत कहा था, लेकिन अभी की अगर बात करें तो पूरा ओवरऑल लास्ट चैप्टर आखिरी पार्ट का यही ये शीर्ष है कि हाँ Pawan Jyoti एक साथ बहुत खुश हैं और भगवान करे कि उनकी ज़िंदगी में उनका एक अपना परिवार बढ़े आगे और बच्चे भी आए।
बिल्कुल, और अब जो विवाद था वो विवाद थम गया है और हम भी चाहते हैं कि ये विवाद दोबारा उनकी ज़िंदगी में कभी देखने को ना मिले।
हम्म।
दोनों खुश रहें, चुनाव में खड़े हों, सांसद भी बने, हम भी चाहते हैं। तो Jyoti singh अपने इंस्टा पर एक वीडियो डालती है, Facebook पेज पर भी उन्होंने वीडियो डाला है जिसमें वो अपनी मेट से बात करते हुए कहती है कि अब मैं माँ बनना चाहती हूँ, हमारा जब लड़का हो जाएगा तो आप कौन से गाने पर सबसे ज़्यादा डांस करेंगी। Jyoti singh अपनी मेट से पूछती है, मेट का कहना रहता है कि pawan singh के ही गाने पर मैं सबसे ज़्यादा डांस करूंगी। उसके बाद Jyoti हंसने लगती है, यानी कि वो सब कुछ बयां कर रही है कि इस वक्त Jyoti singh pawan singh के साथ रहकर कितनी खुश है, उसे सारा जहां का जो खुशी है वो pawan singh के साथ रहने पर मिल रहा है।
हम्म।
ऐसे में हम भी चाहते हैं कि दोनों की जोड़ी को किसी की नज़र न लगे। ऐसे तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा Eknews24 के साथ। दीजिएगा इजाज़त, धन्यवाद।